नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के वीडियो में। आज अपन देखेंगे अर्जेंट टेम्परेरी बेसिस पर पशु चिकित्सा अधिकारियों के 300 पदों के लिए विज्ञापन जारी किया जा चुका है। प्रेस विज्ञप्ति, प्रेस नोट जारी हो चुका है राजस्थान सरकार पशुपालन विभाग के द्वारा, जिसमें बताया गया है कि पशु चिकित्सा अधिकारी के 300 पदों पर भर्ती की जाएगी। देखिए, जैसा कि न्यूज़ में भी दिखाया जा रहा है, 2 जुलाई 2021 आज की न्यूज़ है ये कि पशुपालन विभाग में अर्जेंट टेम्परेरी आधार पर होगी पशु चिकित्सकों की भर्ती। 300 पशु चिकित्सा अधिकारियों की होगी नियुक्ति। पशुपालन सचिव डॉक्टर आरुषि मलिक ने बताया कि आरपीएससी द्वारा 900 पशु चिकित्सकों की भर्ती प्रक्रियाधीन है, जबकि राज्य में पशु चिकित्सकों के अधिकांश पद रिक्त हैं। इन योजनाओं के सफल क्रियान्वयन में आ रही दिक्कत, इस वजह से वित्त विभाग द्वारा अर्जेंट टेम्परेरी बेसिस पर नियुक्ति को मंजूरी दी जा चुकी है। ये ऐसा न्यूज़ में भी दिखाया जा रहा है, जैसा कि आपने पढ़ा। अब जो प्रेस नोट जारी किया है राजस्थान सरकार द्वारा, उसको देखते हैं अपन। पशुपालन निदेशालय राजस्थान सरकार की प्रेस विज्ञप्ति है ये, जिसमें लिखा हुआ है अर्जेंट टेम्परेरी आधार पर 300 पशु चिकित्सा अधिकारियों की होगी नियुक्ति। जयपुर 2 जुलाई 2021 राज्य में पशु चिकित्सा अधिकारियों के रिक्त पदों पर राज्य सरकार द्वारा अर्जेंट टेम्परेरी आधार पर 300 पशु चिकित्सा अधिकारियों को नियुक्ति दी जाएगी। यह जानकारी देते हुए शासन सचिव पशुपालन विभाग डॉक्टर आरुषि मलिक ने बताया कि राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर द्वारा 900 पशु चिकित्सकों की भर्ती प्रक्रियाधीन है, जबकि राज्य में पशु चिकित्सकों के अधिकांश पद रिक्त हैं, जिससे योजनाओं के सफल क्रियान्वयन में दिक्कत आ रही है। उन्होंने बताया कि अर्जेंट टेम्परेरी बेसिस पर 300 पशु चिकित्सा अधिकारियों की नियुक्ति दिए जाने के लिए वित्त विभाग द्वारा सहमति प्रदान की गई है। डॉक्टर मलिक ने बताया है कि शीघ्र ही जिलेवार इन रिक्त पदों पर भरने की कार्यवाही पूर्ण कर ली जाएगी। आगे का भाग देखते हैं इसका। इसमें कहा गया है, डॉक्टर मलिक ने बताया कि नियुक्तियों से राज्य में मानसून के दौरान पशुओं में होने वाली मौसमी बीमारियों की रोकथाम एवं माकूल व्यवस्था बनाए रखने के साथ साथ विभागीय योजनाओं को गति मिल सकेगी। उल्लेखनीय है कि 900 पशु चिकित्सा अधिकारियों की भर्ती हेतु राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर द्वारा दिनांक 2 अगस्त 2020 को लिखित परीक्षा आयोजित कर आयोग द्वारा लिखित परीक्षा का परिणाम जारी किया जा चुका है, लेकिन प्रकरण माननीय उच्च न्यायालय में विचाराधीन होने के कारण राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर द्वारा साक्षात्कार के लिए तिथियों का निर्धारण अभी लंबित है। वर्तमान में विभाग में पशु चिकित्सा अधिकारियों के स्वीकृत पदों में से 50% से अधिक पद रिक्त हैं। ऐसे में राज्य सरकार द्वारा निर्णय लिया जाकर टेम्परेरी बेसिस पर पशु चिकित्सा अधिकारियों को नियुक्ति दी जा सकेगी। तो ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। अब देखना ये होगा कि ये जो विज्ञप्ति जारी की गई है जिलेवार भर्ती के लिए, ये जो सभी पद हैं 300 पद जिलेवार भरे जाने हैं। अब ये कैसे भरे जाएंगे, इनके लिए क्या लिखित परीक्षा होगी या ये एकेडमिक्स के मार्क्स के आधार पे होगी या केवल डिग्री के आधार पर, मार्क्स के आधार पर ये पद भरे जाएंगे।